हे वाई टी बेंस की हलचा वेलकम बैक तो दरना दोसों धीरे धीरे कोरुना का कहर अब बहुत कम हो रहा है ऐसे में आप लोग की रिक्वार्मेंट लगातार आ रही थी कि आपको शिमला प्लस मनाली का एक टूर पैकेज बना करके दिखाया जाए तो आज में वाई टी भारत पर आपके लिए स्पेशल रिक्वेस्ट पर फाइव नाइट सिक्स डेस का फ्रॉम दिल्ली से वाया प्राइवेट कार एक पैकेज ले करके आ गया हूं जिसकी वैलिडिटी होने बाली है तिल 15 अप्रेल 2022 इसके बाद समर सीजन के अकॉर्डिंग हर साल की तरह इस साल भी दगबग 30% तक हर पैकेजिस के रेट इंक्रीज हो जाएंगे चाहे वो मनाली के हों शिमला के हों और या शिमला मनाली के हों इससे पहले ही अगर आप अपने टूर को कंप्रीट करना चाहते हैं कम से कम दामों में तो हमारे वेरिफाइड ट्रेवल पार्टनर से आप इस प पॉल करिए सारी जानकारी हासिल करिए और इस पैकेज को अगर अच्छा लगे तो बुक करा लीजे आईए दोस्तों अब आपको डेवाइस आइटनरी बताना स्टार्ट कर देते हैं कौन-कौन से होटल रहेंगे क्या-क्या प्राइजिस हैं उसके बारे में सारी जानकारी दोस्तों सबसे पहले आपको होटल डिटेल्स में स्टैंडर्ड कैटिगरी से मैं आपको इंट्रड्यूस करवाने जा रहा हूँ स्टैंडर्ड कैटिगरी में आपके होटल रहेंगे शिमला के अंदर होटल मून लेक या होटल शिमला रिजैंसी या होटल एपल रोस कोई सा भी आपको जो भी अविलेबल होगा प्रवाइड किया जाएगा मनाली के अंदर होटल शारदा क्लासिक, कलिंगा इंटर कॉंटिनेंटल, गोल्डन एपल होटल इसमें से आपको प्रवाइड किया जाएगा अब पैकेज कॉस्ट की बात करें तो आपकी शिमला प्लस मनाली का वाया प्राइवेट कार फ्रॉम दिल्ली पाइव नैट सिक्स डेस का सबचे चीपेस दामों पर एपकेज होने वाला है बेस्ट सर्विस के लिए लगजरी सर्विस के लिए 28.500 रुपे फॉर वन कपल और अगर आप हनीमोन इंक्लूजन लेना चाहते हैं तो आपको 1000 रुपीज एक्सटाप पे करना होगा अब दोस्तों आगे चलते हैं आपको सेकंड आप्शन के बारे में बता देते हैं इफ यू चूज डिलक्स केटिगरी देन आपको मिलेगा शिमला के अंदर सत्यम पैराडाइस या होटल अगरवाल रीजेंसी मनाली के अंदर मनाली वियू रिजॉर्ट हिमालियन इसनो हाइट या राइडा विला और इसकी आपको चार्ज होने वाला है केवल और केवल 31,500 रुपे फॉर वन कपल वाया प्राइवेट कार फ्रॉम दिल्ली आप जाएंगे 5 नेट 6 डेज के लिए लगजरी सर्विस के साथ आप अगर हनीमून इंक्लूजन लेना चाहते हैं तो आपको 1000 रुपे एक्स्टा पे करना होगा अब चलते हैं डेव आइस आइटनरी की बात कर लेते हैं दे बन में आप निकलेंगे दिल्ली से शिमला के लिए 380 किलोमेटर की जरनी 9 घंटे के अंदर आपी कंपलीट हो जाएगी वाया प्राइवेट कार इसके लिए आप दिल्ली एयरपोर्ट पर पहुँचिए या नियू दिल्ली रेलवे स्टेशन वहाँ पर आपको इस टू जाएंगे लगबग आप पहुचेंगे शिमला में इवनिंग और इवनिंग में पहुच करके आप वहाँ पर चेक इन करिए रेस्ट करिए और फ्री हो जाएए अगर आपको कोई इंडियूजल एक्टिविटी करनी है आपको माल रोड जाना है लोकल फूड को ट्राई करन करते हैं उसके बार लॉट करके डिनर करने के बाद आप ओवरनाइट स्टे करिये अपने शिमला के होटल में डे टू की बात कर लेते हैं डे टू आपका होने वाला है शिमला का फूल डे का साइट सिंग दोस्तो फूल डे की जब मैं बात करता हूं तो आपका सुबह 9 बज आपको पिक अप करेगा और लेकर के चलेगा शिमला के सबसे फेमस वना तो फेमस हिल स्टेशन जिसे हम कोफरी के नाम से जानते हैं बैस्ट हॉलिडे पैरडाइस है शिमला का जो बहुत ही मनमोहक हो जाता है खास करके जब स्नूफॉल पड़ती है यहां पर आप बहुत सारी पर देखर के तुर्बीन के माध्यम से कोफरी के सबसे हाइस पॉइंट पर जाकर के नजारा ले सकते हैं उसके बाद आप बीच में कुछ और जगहों पर जाएंगे और शाम को ड्रॉप कर दिया जाएगा आपको वापस माल रोट किया सपास और आपकी एविनिंग फ्री ह होगी आप घूम सकते हैं दा मॉल दा रिज इसके इंडल पॉइंट अब बात कर लेते हैं दोस्तों डे ठी के बारे में इस दिन आप निकलेंगे शिंबला से कुलू होतेवे मनाली पहुंचेंगे 280 किलो मीटर की जर्नी लगबग 9 से 10 घंटे के अंदर आपी कंप्लीट होगी इसके लिए सुबह सुबह ब्रेक फास्ट करिए समान को पैक अप करिए और निकल जाए मनाली के बहुती सुन्दर सफर पर रास्ते में आपको देखने को मिलेगा सुन्दर नगर लेक पंडोह डैम, वैशनु देवी टैंपल, कुलू और उसके बाद शाम को आप पहुँचेंगे मनाली होटल में चेक इन करिए अराम करिए डिनर करने के बार अब दोस्तों बाठ कर लेते हैं डे फोर के बारे में डे फोर आपकी होने वाली है मनाली की लोकल साइट सिंग इसके लिए सुबह सुबह ब्रेकफास्ट करिए और निकल जाई लोकल साइट सिंग के लिए जिसमें आप गोमेंगे हडिमबा देवी टैंपल जो पंद्रे सो तिरपन में बना था उसके साथ क्लब हाउस, वन विहार, तिबतन मोनेस्ट्री, तिबतन टैंपल, वसेस टैंपल ऐसी जग कॉस्ट पर माल रोड से अपने होटल पर पहुँच जाएए, डिनर करिए और अराम करिए ओवरनाइट स्टे करिए अपने होटल के अंदर, अब बात कर लेते हैं डे फाइव के बारे में, इस दिन आप मनाली से निकलेंगे, सुलांग वैली पहुँचेंगे, जो आपका स स्नो पॉइंट हो सकता है, स्नो पॉइंट के अंदर आप बहुत सारी एक्टिविटीज को एंजॉय करेंगे, जो आपकी स्नो एक्टिविटीज होने वाली हैं स्नो फॉल के दिनों में, आप स्कींग कर सकते हैं, पैरा ग्लाइडिंग कर सकते हैं, रोप भी कर सकते हैं, ता पारे से बारे में डे शिक्स के दिन आप सुबह सुबह ब्रेख फास करिया चेक आओट करिए अपनी होटल से उसके बाद आप निकालेंगे मनळी से दिल्ली के सफ पर जो आपका बहुती अरामदाएक सफर होने वाला है अब पैकेज की बात कर लेते हैं क्या इसमें शिम्ला के अंदर त्री नाइट अकॉमडेशन मिलेगा मनाली के अंदर उसके बाद फाइब रेकफास्ट होंगे फाइब डिनर होंगे फाइब जो लंच है वो आपके होटल से बाहरी होते हैं असलिए आपको प्रवाइट नहीं किये जाते हैं पिकप ड्रॉप मिलेगा दिल प्रॉड पार्किंग चार्जेज, ड्राइवर चार्जेज, फ्यूल कॉस्ट, ट्राइल टैक्स शारी टैक्स में इंक्लोडिट हैं उम्मिद करता हूं हुं दोस्तों आपको सारी जानकारी मिल गई होगी फिर भी टूर पैकेज की और जानकारी विस्तरत रूप से लेने के वाईटी भारत के सरे के बहुत यगले इंटरस्टिंग इंफॉर्मीटी वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत दोस्तों नमस्कार बने रहे ये वाईटी भारत पर धन्यवाद सब्सक्राइब कीजिए वाईटी भारत चैनल को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लिटिस्ट वीडियो और वो भी बिल्कुल फ्री में